नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं Yugcharan. आइए जानते हैं आज 28 जुलाई की बड़ी खबरें। आप इस वीडियो को कहां से देख रहे हैं कमेंट करके बताइए। साथ ही डेली अपडेट के लिए Yugcharan चैनल को सब्सक्राइब कर ले। आज की पहली खबर है कि बीजेपी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों की delhi में बैठक। delhi भाजपा हेडक्वार्टर में पार्टी शासित राज्यों के मुख्यमंत्रियों और उप मुख्यमंत्रियों की बैठक हुई। बैठक में प्रधानमंत्री narendra modi, गृह मंत्री अमित शाह, पार्टी अध्यक्ष जेपी नड्डा और संगठन के प्रमुख नेता मौजूद हैं। बैठक में पार्टी में चल रही अंदरूनी गुटबाजी और इस साल चार राज्यों महाराष्ट्र, हरियाणा, झारखंड और जम्मू कश्मीर में होने वाले विधानसभा चुनाव की रणनीति पर चर्चा होने की संभावना है। Rajasthan, Assam और अरुणाचल में भी अग्निवीरों को आरक्षण। Rajasthan, Assam और Arunachal Pradesh में भी अब अग्निवीरों को पुलिस भर्ती में आरक्षण देने का ऐलान किया है। तीनों राज्यों के मुख्यमंत्रियों ने शनिवार को इसकी घोषणा की। 26 जुलाई को मध्य प्रदेश, उत्तर प्रदेश, ओडिशा, गुजरात और छत्तीसगढ़ की सरकारों ने आरक्षण देने की घोषणा की थी। 22 जुलाई को हरियाणा और उत्तराखंड की सरकार भी अग्निवीरों को आरक्षण देने का ऐलान कर चुकी है। इस तरह अब तक 10 राज्य ऐसी घोषणा कर चुके हैं। UP में Kanwar रूट पर एटीएस तैनात, ड्रोन से निगरानी। UP में Kanwar रूट पर Anti-Terrorist Squad एटीएस तैनात की गई है। लखनऊ से एटीएस कमांडो बख्तरबंद गाड़ियों से शनिवार दोपहर मुजफ्फरनगर पहुंचे। उन्होंने Kanwar रूट पर सिक्योरिटी व्यवस्था को जांचा परखा। स्थानीय खुफिया विभाग भी ड्रोन कैमरे से Kanwar रूट की निगरानी कर रहा है। मुजफ्फरनगर एसएसपी अभिषेक सिंह ने बताया कि हरिद्वार से करीब पाँच करोड़ कांवड़िए जल उठाते हैं। करीब ढाई करोड़ कांवड़िए मुजफ्फरनगर होकर जाते हैं। niti aayog की बैठक छोड़कर निकली Mamata Banerjee. delhi में शनिवार 27 जुलाई को प्रधानमंत्री narendra modi की अध्यक्षता में niti aayog की गवर्निंग काउंसिल की नौवीं बैठक हुई। पश्चिम बंगाल की मुख्यमंत्री Mamata Banerjee मीटिंग को बीच में ही छोड़कर बाहर निकल गईं। niti aayog की बैठक सुबह 11 बजे से दोपहर 4 बजे तक 5 घंटे चली। ममता ने आरोप लगाया, उन्हें बोलने नहीं दिया, माइक बंद कर दिया। उन्होंने कहा कि बैठक में विपक्ष की ओर से सिर्फ मैं शामिल हुई थी। भाजपा के मुख्यमंत्रियों को बोलने के लिए 10 से 20 मिनट का समय दिया गया, जबकि मुझे केवल 5 मिनट मिले। एमपी Rajasthan समेत 17 राज्यों में भारी बारिश। देश के कई हिस्सों में बारिश से गंभीर हालात हैं। भारतीय मौसम विभाग IMD ने शनिवार 27 जुलाई को 17 राज्यों में भारी बारिश की चेतावनी जारी की है। बहुत भारी बारिश गोवा, गुजरात, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उत्तराखंड, Rajasthan, कर्नाटक, भारी बारिश हिमाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, चंडीगढ़, तमिलनाडु, केरल, ओडिशा, झारखंड, पश्चिम बंगाल।
इलेक्ट्रिक गाड़ियों पर 30 सितंबर तक मिलेगी सब्सिडी। केंद्र सरकार ने electric mobility promotion scheme EMPS को 30 सितंबर तक के लिए बढ़ा दिया है। इसके साथ ही सरकार ने सब्सिडी को 500 करोड़ रुपए से बढ़ाकर 778 करोड़ रुपए कर दिया है। हैवी इंडस्ट्री मिनिस्ट्री ने देश में इलेक्ट्रिक गाड़ियों की बिक्री को बढ़ावा देने के लिए 13 मार्च को इस स्कीम को लॉन्च किया था। तब यह स्कीम 1 अप्रैल 2024 से 31 जुलाई 2024 लागू की गई थी। यह योजना electric two wheeler, electric three wheeler और ई रिक्शा पर सब्सिडी देती है। इसमें इलेक्ट्रिक चार व्हीलर्स को शामिल किए जाने की कोई भी जानकारी नहीं दी गई है। यूपी में सियासी घमासान के बीच दिल्ली पहुंचे सीएम योगी। उत्तर प्रदेश की भाजपा सरकार और संगठन में आजकल अंतरकलह दिखाई दे रही है। इसका उदाहरण सीएम योगी की बैठकों से दोनों डिप्टी सीएम ने दूरी बनाकर दिया है। इसी बीच सीएम योगी दोनों डिप्टी सीएम दिल्ली पहुंच गए हैं। माना जा रहा है कि शनिवार शाम को यूपी के मुद्दे पर सीएम योगी के साथ दोनों डिप्टी सीएम की भाजपा हाईकमान के साथ बैठक होगी। इसमें यूपी के सियासी घमासान पर चर्चा होगी। ऐसे में कहा यह भी जा रहा है कि इस बैठक के बाद यूपी में चल रहा सियासी घमासान शांत हो जाएगा। 2 अगस्त को खुल सकता है ओला इलेक्ट्रिक का आईपीओ। ओला इलेक्ट्रिक का इनिशियल पब्लिक ऑफर यानी आईपीओ अगले महीने 2 अगस्त को खुल सकता है। ऐसे में निवेशक 6 अगस्त तक बिडिंग कर सकेंगे। कंपनी 1 अगस्त को एंकर बुक लॉन्च करने की तैयारी में है। 9 अगस्त को ओला इलेक्ट्रिक के share Bombay stock exchange BSE और नेशनल स्टॉक एक्सचेंज एनएसई पर लिस्ट होने की संभावना है। Rahul Gandhi का नया बंगला अलॉट किया। Rahul Gandhi को केंद्र सरकार ने नया बंगला अलॉट किया है। दिल्ली के सुनहरी बाग रोड स्थित बंगला नंबर पाँच राहुल का नया आशियाना हो सकता है। 26 जुलाई को राहुल यह बंगला देखने पहुंचे थे। प्रियंका गांधी भी राहुल का यह घर देख चुकी हैं। Pune Porsche case में 900 पन्नों की चार्जशीट दाखिल। Pune Porsche case में पुलिस ने करीब दो महीने बाद 900 पन्नों की चार्जशीट दाखिल की है। सेशन कोर्ट में गुरुवार को दाखिल किए गए 900 पेज की चार्जशीट में 17 साल के नाबालिग आरोपी का नाम शामिल नहीं किया गया है। नाबालिग का मामला जुवेनाइल जस्टिस बोर्ड जेजेबी के सामने है। वहीं सात आरोपियों के खिलाफ आपराधिक षड्यंत्र रचने और साक्ष्य मिटाने से संबंधित धाराओं के तहत आरोपी बनाया गया है। BSNL से 15 दिन में 15 लाख ग्राहक जुड़े। प्राइवेट मोबाइल कंपनियों के टैरिफ में जुलाई से 25 फीसदी तक बढ़ोतरी के बाद भारत संचार निगम लिमिटेड BSNL में ग्राहकों की घर वापसी हो रही है। दो दशक पहले भारतीय टेलीकॉम बाजार में 18 फीसदी से ज्यादा हिस्सेदारी वाली BSNL की मौजूदा हिस्सेदारी ढाई फीसदी से भी कम बची है। मई में इसे पंद्रह हजार नए ग्राहक मिले थे तो जून में अट्ठावन हजार घट गए। हालांकि अब हालात बदल रहे हैं। कंपनी जुलाई के शुरुआती पंद्रह दिन में ही पंद्रह लाख से ज्यादा ग्राहक जोड़ चुकी है।
29 जुलाई को होगी याचिका पर सुनवाई। मनी लॉन्ड्रिंग केस में झारखंड के मुख्यमंत्री hemant soren को हाईकोर्ट से मिली जमानत को चुनौती देने वाली ईडी की याचिका पर supreme court में 29 जुलाई को सुनवाई होगी। ईडी ने 8 जुलाई को ही यह याचिका दायर की थी। आसाराम को लेकर badi khabar. आजीवन कारावास की सजा भुगत रहे आसाराम के जेल से बाहर आयुर्वेद उपचार के दौरान पुलिस सुरक्षा का शुल्क चुकाने की शर्त को हटा दिया है। न्यायाधीश दिनेश मेहता तथा न्यायाधीश विनित कुमार माथुर की खंडपीठ में अधिवक्ता आर एस सलूजा ने कहा कि याचिकाकर्ता को आरोग्यम अस्पताल जोधपुर में इलाज करवाने के लिए 21 मार्च को दी गई अनुमति के साथ पुलिस सुरक्षा का शुल्क चुकाने के निर्देश दिए गए थे। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में एनकाउंटर, एक जवान शहीद। जम्मू कश्मीर के कुपवाड़ा में शनिवार सुबह एनकाउंटर में राइफलमैन मोहित राठौर शहीद हो गए, जबकि मेजर समेत चार जवान घायल हैं। मुठभेड़ माछिल सेक्टर के पास जंगल एरिया में हुई। इसमें एक पाकिस्तानी आतंकी के मारे जाने की खबर है। ukraine दौरे पर जा सकते हैं PM Modi. रूस ukraine जंग के बीच प्रधानमंत्री narendra modi अगस्त में ukraine के दौरे पर जा सकते हैं। news एजेंसी पीटीआई की रिपोर्ट के मुताबिक मोदी के दौरे को लेकर दोनों देशों की सरकारों के बीच बातचीत चल रही है। हालांकि अब तक किसी भी देश ने आधिकारिक घोषणा नहीं की है। कुश शाह ने 16 साल बाद छोड़ा तारक मेहता का उल्टा चश्मा। टीवी शो तारक मेहता का उल्टा चश्मा में गोली का किरदार निभाने वाले कुश शाह ने 16 साल बाद शो को अलविदा कह दिया है। कुछ महीने पहले कुश ने शो छोड़ने की खबरों का खंडन किया था। हालांकि अब उन्होंने खुद एक वीडियो में यह जानकारी दी है। तो दोस्तों, यह थी आज की बड़ी खबरें। आप इस वीडियो को कौन से जिले से देख रहे हैं कमेंट करके बताइए।